दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों को मैं एक रियलमी का फ़ोन है और किसी भाई ने इसको बाहर में खुलवा दिया है और ये फ़ोन अभी चालू नहीं हो रहा है और ये मेरे शॉप पे अभी आया हुआ है। तो दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं, मैं भी ये चार्जिंग लगाया हुआ हूँ और चार्जिंग में भी ये फ़ोन ऑन हो नहीं रहा है, ना चार्जिंग शो कर रहा है, ना पावर बटन अगर हम प्रेस करते हैं तो भी ये ऑन नहीं हो रहा है। तो इस फ़ोन में क्या प्रॉब्लम है, ये कैसे ठीक होगा, ये पूरा प्रोसेस इस वीडियो में आप लोगों को मैं बता रहा हूँ। तो वीडियो को आप लोग बिल्कुल स्किप मत करिएगा, तभी आप लोगों को पूरा चीज़ें समझ में आएंगी कि इस कंडीशन में हम क्या करते हैं। तो अभी हमने बैक कवर को ओपन कर लिया है और ओपन करने के बाद इसके सारे पेज को हम खोल लेंगे। एक एक पेज को हम ये स्क्रू ड्राइवर के थ्रू खोलते हैं और खोलने के बाद इसके Motherboard को हम निकालेंगे और निकाल करके चेक करेंगे कि हमारा Motherboard जो है वो कंडीशन में है या नहीं है, रिपेयर हो भी जाएगा या नहीं होगा। तो अभी हमने सारे पत्ते को निकाल लिया है और Motherboard को भी हम ओपन करके देख लेंगे कि हमारा Motherboard फ्रेश है कि नहीं है। तो ये हमारा Motherboard है और दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये Motherboard पे जहाँ पे इसकी मेन आईसी है, पावर आईसी है, इस पे किसी भाई ने रिपेयर कर दिया है। तो दोस्तों ये जब रिपेयर हो गया है तो ये हम इसको ठीक नहीं कर पाएंगे क्योंकि इसके अंदर में आईसीज वगैरह लगी होती हैं, लोग हीट वगैरह मार देते हैं मार्केट में, तो ये पूरा डैमेज हो जाता है। तो इस कंडीशन में हम क्या करते हैं कि सीधा Motherboard को ही चेंज कर देते हैं। आजकल आप लोगों को भी पता है कि Motherboard भी मार्केट में आजकल आसानी से अवेलेबल होता है और मिल जाता है। तो ये पूरा Motherboard हमारा ख़राब हो चुका है और मैंने न्यू Motherboard फ्रेश मंगवा रखा है और इसको हम आसानी से चेंज कर देंगे। तो ये आप लोग देख सकते हैं फ़ोन में जो भी पार्ट्स हमारे हैं छोटे-छोटे, जैसे कैमरा हुआ और फिंगरप्रिंट वगैरह हुआ, इनको हम प्रॉपर तरीके से जैसे पहले लगा रहता है सेम उसी तरीके से दूसरे वाले Motherboard में लगा लेते हैं। तो आप लोग इस वीडियो में देख रहे हैं एक एक पार्ट को मैं बिल्कुल आसानी से इस Motherboard में लगा लिया है। और Motherboard में लगाने के बाद आप लोग देख सकते हैं बिल्कुल ये न्यू Motherboard है और ये हमारा Motherboard पुराना वाला है जिस पे आईसी पे काम हुआ है। आईसी ऑलरेडी आप लोगों को डैमेज इसमें दिख भी रही है। तो हमने क्या किया है कि पूरा इसका प्लेट ही चेंज कर दिया, पूरा Motherboard को ही चेंज कर दिया। अब हमने Motherboard को ये पूरा चेंज कर दिया है और चेंज करने के बाद इसके अंदर बैटरी का पत्ता, चार्जिंग का पत्ता और डिस्प्ले का पत्ता को प्रॉपर तरीके से कनेक्ट कर लेंगे। और ये जो वायर है ये आरएफ केबल है, इस नेटवर्क आता है, इसको भी हम प्रॉपर तरीके से फिट कर लेंगे।
और प्रॉपर तरीके से फिट हो जाने के बाद फ़ोन का हम जो होता है कवर उसको हम लगा के उसमें पेच लगा लेंगे और सारे पेच को प्रॉपर तरीके से टाइट भी कर लेंगे कि कहीं से ढीला ना रहे, ताकि हमारा जो Motherboard होता है वो प्रॉपर तरीके से बैठ जाए। तो दोस्तों अभी ये हमने पेच लगाना स्टार्ट कर दिया है और ये जितने भी पेच हैं सारे पेच को भी हम इसमें लगा लेंगे और लगाने के बाद फ़ोन को हम एक बार ऑन करके देखेंगे कि हमारा फ़ोन प्रॉपर ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो आप लोग देख सकते हैं अभी हम इसको चार्जिंग में लगाएंगे और चार्जिंग में लगा लगा रहे हैं दोस्तों। तो ये चार्जिंग में आप लोग देख सकते हैं ये केवल रेड कलर का लाइट ही शो कर रहा है, ब्लिंक कर रहा है, यानी कि हमारा फ़ोन डिस्चार्ज है, चार्ज नहीं है। एक बार इसको हम 10 मिनट तक लगा के छोड़ेंगे, जब ये पूरा चार्ज हो जाएगा तभी आप लोग देख सकते हैं दोबारा मैंने चेक किया है और ये अभी ये चार परसेंट चार्ज हुआ है। तो चार परसेंट चार्ज होने के बाद अब इसको हम ऑन करके देख लेंगे हमारा पूरा फ़ोन ऑन अभी हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो ये हमने पावर की को प्रेस करा है और देख सकते हैं आप लोग ये पूरा फ़ोन हमारा हमारा अभी रियलमी के लोगो पे आ गया है। और जैसे ये लोगो पे आया है हमारा पूरा फ़ोन अभी ये ऑन हो चुका है, आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों इस फ़ोन में Motherboard का प्रॉब्लम थी और हमने Motherboard को रिप्लेस कर दिया है। और ये जो मॉडल है ये रियलमी का सी बारह मॉडल है और ये फ़ोन को कस्टमर ने मार्केट में दिखा दिया था और दोबारा ये हमारे पास ले आया तो हमने इसका Motherboard को चेंज कर दिया है। और Motherboard को चेंज करने के बाद हमारा प्रॉब्लम जो है प्रॉपर तरीके से सॉल्व हो गया है और फ़ोन हमारा बिल्कुल फाइन वर्क भी कर रहा है, आप लोग देख भी सकते हैं वीडियो में। और मैंने अभी इसको चार्जिंग में लगाया है और फ़ोन का चार्जिंग भी प्रॉपर हो रही है। तो ये सारी चीज़ें हमने अभी चेक कर लिया। चेक करने के बाद इसका जो कवर होता है कवर को प्रॉपर तरीके से हम पैक कर लेते हैं और पैक करने के बाद एक बार दोबारा से हम चेक कर लेंगे कि सारी चीज़ें हमारा प्रॉपर वर्क कर रही हैं कि नहीं कर रही हैं।
तो दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो आप लोगों को हमारी अच्छी लगी होगी। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा और चैनल को Subscribe करिएगा। Thank you friends.